दोस्तों नमस्कार, दोस्तों कल्पना की दिये कि आपने कोई गुनाह ना किया हो और आपको 10 साल के लिए 20 साल के लिए 25 साल के लिए कोई जेल में डाल दे तो आपको कैसा लगेगा और आपकी फैमली कैसा लगेगा आप में से कई लोग सोच रहे हैं कि मैं कि अगर मेरे साथ ऐसा हो जाए तो मैं आते अगवादी बन जाओंगा या यह कर लूँगा वो कर लूँगा एक सीजी सी बात है जो मैं आच चर्चा कर रहा हूं आपसे अभी लगभग तीन दिन हुआ है मेरे ख्याल से एक ख़बर आ अलादकार और दरित एक्ट जिसको स्साल में रहने के बाद हमारे तथा कथित्य जो हाई कोट में बैठे हैं उनको ध्यान आता है उनको लगता है यह बेगुना है उसके बाद इन्हें छोड़ा गया विश्नु तिवार्यों को जब गिरफतार किया गया था उस समय इनके घ पाल पिता थे कि इनका भाई था एसे लिकिन जेल में रहने के दुरान ही इनके माता पिता की मौत हो गई कि इन्हें अपने माता पिता की लाश को अग्री दिनने के लिए भी कोट से पैरूशन नहीं मिने क्योंकि एक गरीब घर से थे स्लिए कोई अमीर व्यक्ति होता तो मेरे ख्याल से पेरोल बगएरा मिल जाती उसको यह संजद अथ हो गया सलमान खान हो गया पेरोल अगर आपको चाहिए तो आपका अमीर होना जरूरी है ऐसा हमारी नैपाल का कहती है इशारो इशारो में तो विश्णु तिवारे को पेरोल नहीं मिली पूरा केस लड़ने में इनके पास छोटी सी जमीन थी में ख्याल से चार एकड़ के आसपास वो पूरी जमीन बिग गई इनकी इस तरह से एक व्यक्ति जिसने कोई गुनाह नहीं किया था लंबे समय तक लगबग 20 साल वो जेल में रहा मतलब कह सकते हैं कि उसकी आधी उमर निकल गई जेल में क्योंकि रफतार किया आगया हो था नावालिक तो रहे नहीं होगे बालिक ही रहा होँगे वह कोई बंदा 20 साल अगर जेल में बिता दें तो यह कितने शर्म की बात है वह भी तब जब उसने कोई गुणाह ना किया हूँ तो दोस्तों यह सब चीजे आपके साथ भी हो सकती है यह ध्यानक है यह सब आपके साथ भी हो सकता है जहां नैसरगी की न्याय का सिधान्त जिसको हम कहते हैं तो प्रिंसिपल ओफ नैचरल जस्टिस ये कहता है कि सो अपरादी छूड़ याएं तो चलेगा किन्तु एक बेकसूर को सजा नहीं होनी चाहिए किन्तु भारत का जो न्याय तंत्र है भारत के जो कानून है वो इस विचारधारा के साथ बनते हैं कि सो गुनहगार जो इंडिया का सिस्टम है वो इस विचारधारा के साथ बनता है कि सो जो वो हैं गुनहगार है उनको सजा मिले या ना मिले लेकिन जो बेकसूर है उसको जेल होना ही चाहिए इस तरह से सिस्टम बनाया गया है यही कारण है कि आए दिन हमारे देश में जूटे आरोपों के चलते लोग जेल जाते हैं और कुछ कानून तो ऐसे जो बड़े विख्यात है हमारे देश में जिसके तहत व्यक्ति को जेल जाना ही पड़ेगा चाहे व्यक्ति जो है वो बेकसूर क्यों न हो बलातकार का ही एक एक एक्जामपल ले लिजिए फिर जो यह एट्रोसिटी एक्ट है जिसको एससे एस्टेट कहते हैं हो गया उसके लावा छिड़खानी यौन शोशन महिला मतलब महिला से संबंधित कानून और एक जाती से संबंधित कानून यह दो कानून जो हैं इसके तहट किसी को भी जेल हो सकती है कभी भी हो सकती है आप बेकसूर हैं आप गुनेगार हैं ये सब तो बाद में थाबित होता रहेगा मगर आपको जेल जाना पड़ेगा और एक बहुत ही क्रिटिकल टाइम आ जाता है जब किसी व्यक्ति पर इस तरीके के आरोप लगते हैं और एसा किसी के साथ भी हो सकता है ध्यान रखिए क्योंकि भारती कानून का जो आधार है वो न्याय नहीं है कानून का आधार न्याय होना चाहिए जस्टिस सुट भी बेस ओफ लॉव लेकिं इंडिया में इसा नहीं है इंडिया में किसी कानून का आधार है गंदी घिनवनी राजनीत के कारण ऐसा होता है अब अगर इस केस की ही में चरचा करूँ विष्णु तीवारी केस की तो सवाल ये है कि इसके लिए अब क्या हो अब उसको न्याय केसे मिले क्या फिर से मुकदमा चलाएंगे उसको न्याय देने के लिए क्योंकि हमारे याँ जो जजेज बेठे हैं उनको बहस करवाने बड़ा मज़ा आता है वो उन मुद्दे में बहस करवा देते हैं जो बहस के मुद्दे होते ही नहीं है यह सावित हो गया उभी एक असूर है तो बिना विलंब किये मेरे ख्याल से विश्णुतिवाली को कम से कम से कम से कम 200 करोड रुपे कमपन्शेशन के तौर पर राज्य सरकार द्वारा दिया जाना चाहिए